हमारे साथ हैं bigg boss season 10 से निकाले गए swami om जी, और swami om हमारे साथ हैं। स्वामी जी कहते हैं अपने आप को, गॉडमैन कहते हैं। सोशल मीडिया पे आज, आजकल आपको bigg boss season 10 का 10 नंबर ही भी कहा जाता है। जिस वजह से निकाले गए वो कम से कम एक वर्ड में अगर हम कहें स्वामी जी, तो वो बड़ा शर्मनाक है जो हरकत की थी, उसके बारे में आपको क्या कहना है?
बिल्कुल नहीं। जो सवाल अभी आपने पूछा है उसके बारे में मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि वो पेशाब नहीं था, वो पानी था। आप खुद देखिए, उसमें कैमरा दिखा रहा है कि मैं बाथरूम में गया हूँ, तीन सेकंड के अंदर मैं वापस आया हूँ, डेढ़ लीटर पानी है उसमें। तीन सेकंड में डेढ़ लीटर पेशाब दुनिया का कोई इंसान नहीं कर सकता। ये bigg boss का दिया हुआ है।
ये ये तो हम टेक्निक तकनीक में जा रहे हैं, क्या है या टेक्निकलिटी डिटेल है, लेकिन जो कहा गया और जो हमें कैमरे पे दिखा वो अपने आप में बदतमीज़ी थी और बहुत ज़्यादा थी।
ये bigg boss का, हाँ बिल्कुल ठीक है।
महिला के ऊपर भी इस तरह का अटैक किया गया। ये अपने आप में, मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आप अपने आप को स्वामी कहते हैं। पूरे bigg boss के शो में ये चलता रहा कि मैं स्वामी हूँ और मैं बाबा हूँ और मैं गॉडमैन हूँ और मैं सारी चीज़ें आप धार्मिक लिहाज से बोलते रहो, और लगातार बदतमीज़ियाँ भी चलती रहीं जो कि टीआरपी के नाम पे या नाम आपका नाम हो रहा है, शो चल रहा है, इस नाम पे बर्दाश्त की जाती रही। ये थोड़ा ज़्यादा हो गया, हद पार हो गई।
नहीं, बिल्कुल हद पार नहीं हुई। salman khan और bigg boss ये चाहते थे कि मैं इस तरह से हरकत करूं। वो स्क्रिप्टेड था। मैंने जितने भी गलत काम किए, जितनी भी गालियां दी, जितनी भी चीखा चिल्लाया हूँ, वो सारा का सारा स्क्रिप्टेड था। सिर्फ जो मैं रोया हूँ और आराम से, जैसे मैं अभी आपसे बात कर रहा हूँ, आराम से जो जो, जो भी बातें मैंने की वो रियलिटी थी। चीखना चिल्लाना ये सब एक्ट करना ये सब bigg boss और सलमान के प्लानिंग के हिसाब से था और उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ इतना था, bigg boss का टीआरपी बढ़ाना। जो जब जहाँ पर मैंने कहा कि ये पेशाब है, वहाँ पर ये बोलने के लिए मुझे bigg boss ने कहा था, आप ही देखिए, मैं कन्फेशन रूम में जब मैं था तो मैंने bigg boss से ये पूछा कि क्या आप दस मिनट पहले मुझे आवाज़ देकर के बताएंगे कि सिर्फ दस मिनट बाकी, क्योंकि हमारे पास वहाँ घर ही नहीं है। तो उन्होंने कहा बिल्कुल मैं बताऊंगा। उसका सीधा मतलब ये था, bigg boss को मालूम था कि मैं पानी लेकर के जा रहा हूँ और मुझे उसको पेशाब को पेशाब कह के वहाँ पर बोलना है और वो मेरा कुकृत्य दिखाना है उनको, सिर्फ टीआरपी बढ़ाने के लिए। आपने देखा होगा अस्सीवें मिनट में bigg boss ने खुद कहा कि सिर्फ दस मिनट बाकी है, जो इससे पहले किसी टास्क में नहीं हुआ था।
आपकी किस बात पे यकीन किया जाए बाबा जी? उस बात पे कि वो एक्टिंग थी या ये एक्टिंग है, आप वो सच बोल रहे हैं या आप सच बोल रहे हैं, कैसे यकीन किया जाए?
इस वक्त मैं आ चुकी इस वक्त चूंकि मैं आराम से बोल रहा हूँ, मैं एक्टिंग नहीं कर रहा हूँ, इस वक्त मैं swami om जी हूँ। उस वक्त मैं ओम जी एक एक्टर था, वो एक्टर जिसको bigg boss ने अपने कैद में रख करके ये धमकी दे रखा था कि जब तक हम आप, आप हमारे हिसाब से एक्टिंग नहीं करेंगे, यदि आप हमारे हिसाब से एक्टिंग नहीं करेंगे तो हम आपकी इन लड़के लड़कियों से हत्या करा देंगे और हम ये कह देंगे बाहर में कि शर्म के मारे आपने आत्महत्या कर ली है।
लेकिन ये ये कैद का क्या चक्कर है? आप मर्जी से गए थे, आपने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था और आपको उसके लिए पैसे मिले जो कि bigg boss में शामिल होने वाले हर सदस्य को मिलते हैं।
मैं बिल्कुल बिल्कुल नहीं, मुझे मैंने मैंने कोई पैसा नहीं लिया अभी तक, मैंने कोई पैसा नहीं लिया। मैंने पैसे के लिए मना कर दिया था, यहाँ तक कि मैंने अपना अकाउंट नंबर भी उनको नहीं दिया, आज तक नहीं दिया। पैसे कहाँ से मेरे पास में?
मुफ्त में गए आप bigg boss में?
बिल्कुल मैंने पहले ही बोल दिया था पिछले साल भी ये मेरे पास में आए थे, मुझे इन्होंने कहा था कि पाँच करोड़ रुपया मैं दूंगा, मैंने साफ मना कर दिया था मुझे पैसा नहीं चाहिए। मैंने बिग बॉस तो ज़िंदगी में कभी नहीं देखा।
आप क्यों कर रहे हैं ऐसा? क्यों आप बिग बॉस में फ्री में आना चाहते थे? अगर आप, आपको एक्टिंग का शौक है?
नहीं, मुझे इस बार जब पिछले साल इनको ये लगा कि मैं पैसों में के लालच में नहीं फंस सकता हूँ, तो मेरा एक बहुत बड़ा लालच बचपन से, जिसके लिए पिछले पचपन वर्षों से मैं काम कर रहा हूँ, और वो लालच है पूरे दुनिया को राम राज्य में परिवर्तित करना।
सलमान, सलमान ने बिग बॉस में आपके निकलने के बाद वो आए, एक दिन पहले आए और उन्होंने कहा कि अच्छा हुआ कि आप शो से निकल गए, नहीं तो वो घर के अंदर जाते और फिर जो भी करते आपके साथ।
वो घर के अंदर आए थे तीस दिसंबर को, वो घर से घर के अंदर आए थे, मेरे से मिले थे। मुझे उन्होंने किंग ऑफ फुटेज का अवार्ड दिया था। उसके बाद चूँकि वो चैन स्मोकर हैं, शराब के नशे में धुत थे, उन्होंने अपना बड़ा लंबा वाला सिगरेट वो गेट के अंदर से लिया। लेने के बाद वो खुद वहीं पर वो पीने लग गए थे लाइटर से। तो हमने उनको कहा कि आप यहाँ पर नहीं पी सकते, ये स्मोकिंग रूम नहीं है, स्मोकिंग जोन नहीं है, ये सामने स्मोकिंग रूम है, उसमें आप जाइए। तो वो फिर वहाँ से उठ करके स्मोकिंग रूम में गए। वहाँ पर जाने के बाद वहाँ से मुझे उन्होंने आवाज़ दिया कि स्वामी ओम जी आपसे मुझे कुछ ज़रूरी बात करना है, आप अंदर आ जाइए, मैं उन लोगों के सामने नहीं करना चाहता। मैं फिर अंदर गया, कैमरा ने देखा है मैं सलमान जी के पास जा रहा हूँ। स्मोकिंग रूम में उन्होंने मुझे ये कहा, नशे में धुत थे, उन्होंने मुझे ये कहा कि स्वामी जी मैं आपसे, आपका ओम जी हिंदू सेना मेरे सामने कुछ भी नहीं है और आप जानते हैं मैं गुस्से वाला हूँ। तब तक मेरा गुस्सा सातवें आसमान पर पहुँच चुका था। उसके बाद उन्होंने बहुत बड़ी गलती ये की कि सिगरेट का धुआं कस लेकर के मेरे मुंह पे धुआं मारा, मेरे बर्दाश्त से बाहर हो गया था। तब मैंने उनको खींच करके वही झन्नाटेदार थप्पड़ मारा
आपने salman khan को थप्पड़ मारा?
मारा। और उसके बाद मैंने कोशिश की salman khan को कैमरे के सामने घसीटने की, चूँकि वो आदमी नशे में था, उसके पास में इतनी हिम्मत नहीं थी। वो आदमी जब मैं घिसना घसीटना मैंने शुरू किया तो बिग बॉस के घर के कुछ सदस्य जो ए, मेरे
बाबा ये बिल्कुल तर्क की कसौटी पे उतर नहीं रहा है कि बिग बॉस शो घर के अंदर आपने ये किया जहां पर मतलब सैकड़ों कैमरे लगे हुए हैं।
भले ही भले ही हाँ सैकड़ों, लेकिन जो स्मोकिंग रूम है ना, जो स्मोकिंग जोन है, वहाँ पर एक भी कैमरा नहीं, वहाँ कैमरा अलाउ ही नहीं है। तो और जब जिस वक्त मैं उनको घसीटने लगा था उस वक्त उसने जो घर के लोग थे उसमें से तीन लड़के, रोहन, मनु और मनवीर, इन्होंने मेरे पैर पकड़े, स्वामी जी प्लीज़ आप ऐसा मत कीजिए, गुरुजी, वो लोग मुझे गुरुजी कहते हैं, गुरुजी आप ऐसा मत कीजिए, आप मेहरबानी करके इनको छोड़ दीजिए, मेरे खाते छोड़ दीजिए। इन लोगों ने कहा कि आप हमको बेटा मानते हैं, मुझे मनु मनवीर और जितने लड़के लड़के हैं उनसे मुझे कोई शिकायत नहीं, क्योंकि उन्होंने जो कुछ भी किया है एक्टिंग में किया है, वो मेरे बच्चे हैं। मुझे इस बात का गुस्सा था कि मैं एक, मैं देशद्रोहियों का हत्यारा हूँ, मेरे से ये देशद्रोही आज तक बचा कैसे रह गया।
ये तो आरोप हो गए, इन आरोपों का जो भी कोई जवाब देना चाहेगा।
फिनाले में बिग बॉस के आ, सलमान ने मना किया है कि आपको नहीं बुलाया जाएगा, आप नहीं होंगे फिनाले में,
उसके निमंत्रण की मुझे ज़रूरत नहीं। मैं जब अंदर था बिग बॉस के घर में, मैं एक लाख लोगों को लेके जाऊंगा, सलमान को लिटा लिटा करके उसकी हड्डियां तोड़ूंगा और बिग बॉस के घर में मैं आग लगाऊंगा।
तो आप जाएंगे ज़बरदस्ती?
बिग बॉस का नाम और निशान हमेशा हमेशा के लिए मिटा दूंगा।
ये ये सलमान, एक मिनट, एक मिनट, आप आप मुझे बोलने देंगे?
रहा हूं, सड़कें जाम हो रही है, ट्रैफिक जाम हो रहा है, लोग मुझे प्यार करते हैं,
हमें आपसे जो सुनना था, जो जानना था, आपने अपनी अपना पक्ष रख दिया। मैं बस यही कह रहा हूं कि swami om की यही तेवर पूरे बिग बॉस में दिखाई दिए। अब सलमान पर, चैनल पर सियासी गंभीर आरोप, धार्मिक गंभीर आरोप, कई तरह के आरोप बाबा ओम स्वामी लगा रहे हैं, जिनको सच बोल रहे हैं।
वो सच्चाई है। मैं चैलेंज करता हूं सलमान को कि मेरे खिलाफ वो डिफेमेशन केस करें, मैं कोर्ट में, मैं कोर्ट में साबित करूंगा।
आ, कितना तर्क है इनमें, वो मतलब बना रहे हैं नहीं, इसका कुछ फैसला हम आप पर भी छोड़ते हैं। और फिनाले में बाबा कह रहे हैं कि एक लाख लोग लेके
मैं जनता से अपील करता हूं, जनता से अपील करता हूं कि बिग बॉस शो को बंद कराएं और ये, ये करोड़ों की तादाद में एसएमएस करें कि bring back Swami Om ji, otherwise you will not see the Bigg Boss show.
तो तो कह रहे हैं बाबा ओम स्वामी के फिनाले में एक लाख लोगों के साथ पहुंचेंगे। देखते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने वाले हैं अगले हफ्ते, देखते हैं।